जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि रशिया ऑलरेडी अपने हाइपरसोनिक मिसाइलों को लेके कई हद तक तरक्की कर चुका है। अमेरिका दूसरी तरफ रशिया को इस क्षेत्र में मैच करने के लिए भरपूर प्रयास कर रहा है, जबकि दिन ब दिन रशिया हाइपरसोनिक मिसाइलों के क्षेत्र में और आगे बढ़ता जा रहा है। हाल ही में कुछ खबरों में दावा यह भी किया गया है कि रशिया अपने फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों में हाइपरसोनिक मिसाइलों को लगाने का तैयारी कर रहा है, तो वहीं पे अब अमेरिका भी रशिया को ऐसे क्षेत्र में टक्कर देने के लिए अपना तैयारी भरपूर कर चुका है। अमेरिका द्वारा अपने फाइटर एयरक्राफ्टों में भी हाइपरसोनिक मिसाइलों को लगाने का तैयारी किया जा रहा है और आज की वीडियो में आप लोगों को अमेरिका के इसी तैयारी के बारे में बताऊंगा और कैसे अमेरिका इससे हाइपरसोनिक मिसाइलों के क्षेत्र में रशिया के बराबर आ जाएगा उसके बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाइपरसोनिक मिसाइलों के मामले में रशिया द्वारा टोटल तीन मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया है, जिनमें पहला है एवंगार्ड हाइपरसोनिक गाइडेड व्हीकल, जबकि इसके अलावा रशियन नेवी के लिए बनाया गया three M twenty two Zircon और रशियन Air Force के लिए बनाया गया K H forty seven M two Kinzhal missile भी शामिल है। रशिया द्वारा किंजल मिसाइलों को अपना MiG thirty one interceptor attack aircraft और T U twenty two bomber एयरक्राफ्टों में जहां पे इस्तेमाल किया जा रहा है, तो वहीं पे रशिया के फिफ्थ जनरेशन के सुखोई S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों में भी रशिया किंजल मिसाइलों को तैनात करने के लिए तैयारी शुरू कर चुका है। दोस्तों, ऐसे में अमेरिका इस क्षेत्र में रशिया से कई हद तक पीछे है। अमेरिका द्वारा फिलहाल अपने हाइपरसोनिक मिसाइलों के परीक्षण ही किया जा रहा है और अमेरिका अब तक अपने फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा इन मिसाइलों को तैनात करने को लेके कोई भी काम करने में सफल नहीं हुआ। अमेरिका अपने बी फिफ्टी टू बॉम्बर जैसे हैवी एयरक्राफ्टों में जहां पे हाइपरसोनिक मिसाइलों को लगाने का तैयारी कर रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ खबर यह भी है कि बी फिफ्टी टू के बाद अमेरिका अपने फाइटर एयरक्राफ्टों के बेड़े में भी हाइपरसोनिक मिसाइलों को इस्तेमाल करने के लिए आगे बढ़ेगा। और दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि अमेरिका के ये फाइटर एयरक्राफ्ट F-35 या F-22 जैसे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं बल्कि सबसे पहला एयरक्राफ्ट F-15EX हो सकता है। हाल ही में 10 मार्च 2021 के दिन अमेरिकन Air Force को अपना पहला F fifteen E X fighter aircraft का डिलीवरी मिला। और दोस्तों, एयरक्राफ्टों के डिलीवरी के बाद अमेरिकी उच्च अधिकारियों की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्ट हाइपरसोनिक मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए परफेक्ट प्लेटफॉर्म है। दोस्तों, बुधवार मतलब 10 मार्च 2021 के दिन बोइंग के Missouri स्थित St Louis production facility में अमेरिकी Air Force को अपना पहला official F fifteen E X fighter aircraft handover किया गया, जबकि ये एक फोर्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है और इस एयरक्राफ्ट के पास F-35 जैसे स्टेल्थ फीचर नहीं है, तब भी इन एयरक्राफ्टों को अमेरिकी Air Force में काफी ज्यादा महत्व दिया जा रहा है। दोस्तों, पुराने F fifteen C D एयरक्राफ्टों के तुलना में नया एफ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों को काफी ज्यादा आधुनिक और कई सारे आधुनिक फीचरों के साथ लैस करते हुए काफी ताकतवर भी बनाया गया है। इवन एयरक्राफ्टों के इन्हीं ताकतों को देखते हुए अब अमेरिकी Air Force की तरफ से करीबन एक सौ चौवालीस F fifteen E X variant के फाइटर एयरक्राफ्टों को परचेस करने का बात भी कहा जा रहा है, जो संभावित अमेरिकी Air Force के F fifteen C D version के पुराने एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करेगा। जबकि ये भी कहा जा रहा है कि F fifteen E strike eagle fighter एयरक्राफ्टों के कॉम्प्लीमेंट के रूप में भी अमेरिका द्वारा और F fifteen E X fighter एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा सकता है। दोस्तों, आधुनिक एवियोनिक्स और active electronic scan array radar और कुछ अन्य हथियार इन एयरक्राफ्टों को जितना ताकतवर बनाया है, अब इन एयरक्राफ्टों में हाइपरसोनिक मिसाइलों का इस्तेमाल करके इसके ताकत को और ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। दोस्तों, जिन नया F fifteen E X fighter एयरक्राफ्टों को अमेरिकी बेड़े में 10 मार्च के दिन शामिल किया गया, उन एयरक्राफ्टों को अब टैक्टिकल एयरक्राफ्ट का भी दर्जा दिया गया है। बेसिकली देखे तो इन एयरक्राफ्टों को अमेरिकी एरोस्पेस जाइंट बोइंग कंपनी की तरफ़ से बनाया गया है, लेकिन असल में ये F fifteen eagle fighter aircraft के ही एयरफ्रेम में अपग्रेड करके बनाया हुआ नया वर्जन है। और F fifteen eagle McDonnell Douglas की तरफ़ से बनाया हुआ सत्तर का दशक का अमेरिकी सबसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट था। एयरक्राफ्टों में तब्दीली के बाद एयरक्राफ्टों के रोल भी काफ़ी हद तक बढ़ चुका है, जिनमें air superiority, interception, deep penetration, enemy infrastructure को तबाह करना और स्ट्रेटेजिक बॉम्बिंग जैसे मिशन तो शामिल है ही। साथ में अमेरिका द्वारा इसका इस्तेमाल होमलैंड एयरवेज के डिफेंस, नो फ्लाई जोन के एनफोर्समेंट या फिर नो एयर डिफेंस सिस्टम के एरिया के अंदर अपने एयर डोमिनेंस को मज़बूत करने के लिए किया जाएगा। दूसरी तरफ़ कई सारे जगहों में इन फाइटर एयरक्राफ्टों के प्राइमरी रोल को लेकर कहा जा रहा है कि अमेरिकी Air Force द्वारा इसका इस्तेमाल ग्राउंड अटैक के लिए भी करने का इरादा रखा जा रहा है। एफ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों को अपग्रेड करते हुए इनमें जो सबसे बड़े तब्दीली लाया गया है वो है एयरक्राफ्टों के हथियारों के पैकेज को लेके। दोस्तों एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों को लेके ऑलरेडी कहा जाता है कि ये दुनिया का एक ऐसा फाइटर एयरक्राफ्ट है जो सबसे अधिक मात्रा में एयर टू एयर मिसाइलों को कैरी कर सकता है। कई जगहों में दावा तो यह भी किया जाता है कि एक F fifteen E X aircraft करीबन बाईस एयर टू एयर मिसाइलों को कैरी कर सकता है, जबकि अब इसमें हाइपरसोनिक मिसाइलों को लॉन्च करने का कैपेबिलिटी जोड़ने के साथ साथ एयरक्राफ्टों के स्ट्राइक कैपेबिलिटी को और मज़बूत किया जा सकता है। दोस्तों एफ फिफ्टीन ई एक्स बड़े आकार के फाइटर एयरक्राफ्ट होने के वजह से और इसका पेलोड क्षमता ज़्यादा होने की वजह से ये हर तरीके के भारी भरकम एयर लॉन्च हथियारों को भी कैरी करने का क्षमता रखता है और इसी वजह से ऐसे एयरक्राफ्टों के द्वारा आसानी से Hypersonic Missile या फिर बड़े आकार के मिसाइलों को लॉन्च भी किया जा सकता है। एक Hypersonic Missile असल में ऐसा एक मिसाइल होता है जो साउंड के रफ्तार से पांच गुना या उससे अधिक से ट्रैवल कर सके, मतलब जिसका रफ्तार मिनिमम मार्क फाइव या उससे अधिक हो। जबकि Hypersonic Missile का मतलब यहाँ पे असल में एक तरीके का क्रूज मिसाइल ही होता है, जिसके पास रफ्तार के रूप में बैलिस्टिक मिसाइल जैसे ताकत हो और मैन्यूवरेबिलिटी के रूप में क्रूज मिसाइल के जैसे फुर्ती हो। दोस्तों हाइपरसोनिक मिसाइलों का डेवलपमेंट आधुनिक जनरेशन के एयर डिफेंस सिस्टम और बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड को भेदने के लिए किया गया है। लगभग पूरा दुनिया में अब एयर डिफेंस सिस्टम और बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड को तैनात किया जा रहा है और हर एक देश अपने सुरक्षा के लिए इस तरीके के हथियारों का निर्माण भी कर रहा है। और दोस्तों ऐसे में बैलिस्टिक मिसाइलों के द्वारा किसी ठिकाने को निशाना बनाना और अब इतना आसान नहीं रहा। ऐसे में उन हर एक देश को अब ऐसे मिसाइल का आवश्यकता आ गया है जो एयर डिफेंस सिस्टम या बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड को भेद सके। और इसी प्रयास में दुनिया में सबसे पहले रशिया की तरफ़ से ही Hypersonic Missile का डेवलपमेंट किया गया, जबकि हाइपरसोनिक मिसाइलों में भी एयर लॉन्च कैपेबिलिटी वाला मिसाइल सबसे घातक माना जाता है, क्योंकि रेंज के मामले में जहां पे ग्राउंड लॉन्च या फिर शिप बॉर्न Hypersonic Missile एक लिमिटेड एरिया तक ही अपना इन्फ्लुएंस को बढ़ा सकता है, तो वहीं पे एयर लॉन्च कैपेबिलिटी के साथ इन मिसाइलों को लंबे दूरी तक हमला करने के लिए भी तैनात किया जा सकता है। एक एयरक्राफ्ट के साथ एक Hypersonic Missile अपने घातकता को लगभग दुगना बढ़ा सकता है, जबकि इससे मिसाइलों के रेंज भी बढ़ जाता है और दुश्मन को ये भी पता लगाने में मुश्किल होता है कि हमला किस तरफ़ से होगा। और इन्हीं घातकताओं को देखते हुए अमेरिका द्वारा F जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों में हाइपरसोनिक मिसाइलों को तैनात करने का सोच विचार किया जा रहा है। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अमेरिका द्वारा कई सारे हाइपरसोनिक मिसाइलों के प्रोजेक्टों के ऊपर काम किया जा रहा है, जिनमें multi air breathing hypersonic cruise missile एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो संभावित आने वाले समय में इस क्षेत्र में डोमिनेंस बनाए। जबकि F fifteen E X fighter aircraft के प्लेटफॉर्म को इसीलिए भी ज्यादा महत्व दिया जा रहा है क्योंकि इसका पेलोड क्षमता भी काफी ज्यादा है। खाली दोस्तों ये 22 एयर टू एयर मिसाइल को कैरी नहीं कर सकता है, बल्कि 10,000 किलोग्राम से भी अधिक हथियारों को कैरी कर सकता है। बोइंग कंपनी के द्वारा ऑलरेडी एक मॉडल में ऐसा ही एक फाइटर एयरक्राफ्ट को 7300 पाउंड वाला हाइपरसोनिक मिसाइलों के साथ शोकेस किया गया था, जो दर्शाता है कि इन एयरक्राफ्टों के पास भारी भरकम मिसाइलों को कैरी करने का कितना क्षमता है। दूसरी तरफ अगर फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों के साथ इन टैक्टिकल फाइटर एयरक्राफ्टों के कंपेरिजन किया जाए तो एक F fifteen E x करीबन मार्क 2.5 के रफ्तार से 1100 माइल के रेंज के अंदर हमला बोलने का क्षमता रखता है, तो वहीं पे F-35 जैसे अमेरिकी एडवांस तरीन फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के रेंज का क्षमता करीबन 670 माइल, मतलब F fifteen E x के तुलना में लगभग आधा के आसपास। मतलब एक F fifteen E X aircraft hypersonic मिसाइलों को लेके ज्यादा दूर तक उड़ान भर सकेगा और दुश्मन के क्षेत्र के अंदर ज्यादा डीप पेनिट्रेशन का भी क्षमता रख सकता है। दोस्तों इसका मतलब ये भी है कि F fifteen E x एयरक्राफ्टों के द्वारा दुश्मन के टेरिटरी के अंदर तक बने हुए इंस्टॉलेशनों को हाइपरसोनिक मिसाइलों के द्वारा तबाह किया जा सकता है, जो संभावनाएं F-35 एयरक्राफ्टों के पास कम है। और शायद इसी वजह से ही अमेरिका F-22 या F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को ज्यादा तरजीह ना देते हुए F-15EX जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों में अपना पहला हाइपरसोनिक मिसाइलों को लगाने का इरादा बना रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।